हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे स्वागत है। फ्रेंड, जब से कल से SSC CHSL exam postpone हुआ है तब से आप लोग एनटीपीसी और group d exam date के बारे में पूछ रहे थे, क्योंकि मैंने आप लोगों को कुछ दोनों को आपस में कोरिलेट करके बताया था कि अगर SSC CHSL postpone नहीं होता है तो एनटीपीसी और ग्रुप डी आपके मई में स्टार्ट हो सकते हैं, यानी कि ntpc 7th phase जो है मई फर्स्ट वीक में आपका हो सकता है कंप्लीट, और आपका फिर क्या होगा ग्रुप डी भी और मई के सेकेंड वीक से स्टार्ट हो सकता है, लगभग 10 मई के आसपास हो सकता है। लेकिन अगर सीएचएसएल पोस्टपोन होता है तो काफ़ी लंबा ब्रेक लग सकता है, ये मैंने आपको बताया था। और रीज़न भी दिया था इसके पीछे कि फ्रेंड्स रेलवे नौकरी देना नहीं चाहती है। अगर रेलवे नौकरी देना चाहती तो क्या होता, आपका जो एनटीपीसी एग्ज़ाम है वो मार्च में ही कंप्लीट हो चुका होता, क्योंकि इन्होंने काफ़ी लंबा ब्रेक लिया है। स्टार्टिंग में तो 15-20 लाख का कराया एक एक फेज़ में, लेकिन उसके बाद 6 लाख 4 लाख ये क्या कराएं, ये जानबूझ के लटकाने का प्रयास किए ताकि बाद में एक कोरोना का बहाना मिल सके, दूसरे एग्जाम के पोस्टपोनमेंट का बहाना मिल सके। मैं ये नहीं कह रहा हूँ, क्लियर करता हूँ फ्रेंड्स, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कोरोना नहीं है, बट उस टाइम कोरोना नहीं था, ये लोग लटका रहे थे, इनको आइडिया था कि बाद में कोरोना बढ़ सकता है, तो इस वजह से क्या हुआ, ये लोग लटका दिए। अभी तो एग्ज़ाम कराने का कोई कंडीशन नहीं है बिल्कुल पूरे देश में, मैं नहीं कहूँगा अभी एग्ज़ाम कोई कराए, और ना ही मैं कभी किसी से कहूँगा कि कोई एग्ज़ाम के लिए मतलब कि हैशटैग वगैरह चलाए कि स्टार्ट करो, ये करो, वो करो। अभी सिचुएशन बहुत ख़राब है फ्रेंड्स, अभी वाकई में कोई एग्ज़ाम्स नहीं हो सकते, ये रियलिटी है। लेकिन अगर रेलवे चाहता तो 15-20 मार्च तक आसानी से एग्ज़ाम कंप्लीट कर सकता था, जैसा कि मीडिया इंटरेक्शन में बोला गया था। बट रेलवे का क्या था, बस रेलवे स्टार्ट करा के एग्ज़ाम अपने कहे हुए डेट पे कैंडिडेट्स को शांत कराना चाहता था, जो करा चुका है। मैंने आपसे बोला था क्या कि हर जगह डिवाइड एंड रूल चलता है, तो यहाँ भी गवर्नमेंट यही की है, यहाँ भी रेलवे यही किया है। आपको मैं बताया था कि जब कई फेज में बढ़ जाएंगे कैंडिडेट्स तो कैंडिडेट्स एक दूसरे के लिए कभी आवाज़ नहीं उठा पाएंगे। आपने सिक्स्थ फेज़ में देखा था सेंटर्स काफ़ी दूर दूर चले गए थे, जिस वजह से काफ़ी कैंडिडेट्स ने अपना एग्ज़ाम छोड़ दिया, और अब सेवन्थ फेज़ का कोई अता पता नहीं है। ठीक, अगर यही रेलवे जो है अपने आरआरबी के साइट्स पे कोई एग्ज़ाम डेट नोटिस दे दिया होता तो फिर इतना प्रॉब्लम नहीं होता। इसलिए नहीं होता क्योंकि तब उसे एक पोस्टपोनमेंट नोटिस देना पड़ता कि अभी हम पोस्टपोन कर रहे हैं और बाद में डेट बताया जाएगा, जब भी ज़रूरत होगा मतलब ड्यू कोर्स हम बता देंगे कि जब मतलब सिचुएशन नॉर्मल होगा। बट इन्होंने ना तो कोई एग्ज़ाम डेट का नोटिस दिया है, ना ही कोई पोस्टपोनमेंट का नोटिस दिया। जब एग्जाम ने नोटिस दिया ही नहीं तो पोस्टपोन नोटिस दे भी नहीं सकते, सिंपल सी बात है। इसलिए मैं आपसे कहता फ्रेंड्स कि मीडिया इंटरेक्शन को हम ऑफिशियल नहीं मान सकते। मैं बार बार यही कहता हूँ, जब तक आपके आरआरबी के साइट पे कोई नोटिस ना आ जाए तब तक आप उसे ऑफिशियल नहीं मान सकते हैं। वो महज क्या है, नेताओं द्वारा बोली गई बात जैसे होती है वैसे ही अधिकारी द्वारा बोली गई बात होती है, इसका कोई मतलब नहीं होता है। आपने देखा होगा रेल मंत्री ने कई बार इंसिस्ट किया, एकदम मतलब जोर दे के कहा कि हमने कैलेंडर जारी कर दिया रेलवे का और एग्ज़ाम उसी डेट्स पे होंगे, जबकि आप जानते हैं रेलवे कभी कोई कैलेंडर जारी नहीं करता है। उन्होंने क्या किया था, मैंने पूरा शेड्यूल दे दिया। उन्होंने ऐसा बोला था कि हम मिड मार्च तक अपना एनटीपीसी कंप्लीट करा देंगे, फिर ग्रुप डी स्टार्ट कर देंगे मार्च लास्ट वीक, फिर अप्रैल फर्स्ट वीक से, मतलब बहुत ज़्यादा जोर दिए थे। क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, मीडिया इंटरेक्शन में एक ऐसे पत्रकार है जो बार बार इन्हीं इन्हीं पर सवाल करते हैं, केवल रोजगार के मामले पे, उनका नाम अभी याद नहीं आ रहा है फ्रेंड्स, कोई सक्सेना करके शायद थे, ठीक है। तो वो बार बार इसी मामले में सवाल करते हैं कि ज्वाइनिंग आप क्यों नहीं दे रहे हैं, आप वैकेंसीज क्यों लटकाए हुए हैं, क्यों एग्जाम्स नहीं करा रहे हैं, नए नोटिफिकेशन कब तक आएंगे। तो बार बार ऐसे ही मामले पर सवाल करते हैं, तो उनके सवालों का जवाब देना पड़ जाता है इन लोगों को। और फिर उस दिन जवाब नहीं दिए, क्या किया लास्ट में बोल दिए कि आप क्यों बार बार एक ही सवाल करते हैं जब मैं कैलेंडर जारी कर चुका हूँ। तो, तो इस हिसाब से रेलवे मंत्री हम बच गए अपनी जगह पे। क्यों? क्योंकि कोई ऑफिशियल नोटिस तो है नहीं कि आप कंप्लेन कर सकते हैं, वो तो मुंह से केवल बोले थे ना, तो मुंह से बोलने का कोई मतलब नहीं होता है, मैं हमेशा कहता हूँ, ठीक। तो अगर अब हम बात करें फ्रेंड्स कितनी लंबी देर होगी, मैंने कहा ना कि देर होगी। अगर एनटीपीसी सॉरी अगर सीएचएसएल एग्जाम पोस्टपोन नहीं हुआ होता तो ये लोग अचानक करा सकते थे इसी में, इसलिए मैं कह रहा था आप लोग प्रिपरेशन पे फोकस करें। लेकिन जो तीस मई का डेट वायरल हुआ था, मैंने तब भी मना किया था कि ऐसा कोई नोटिस नहीं है रेलवे की तरफ से, और अभी भी मना करूंगा कि रेलवे या फिर आरआरबी की तरफ से कोई ऐसा नोटिस नहीं है कि तीस मई तक एनटीपीसी एग्जाम को पोस्टपोन किया जाता है, क्योंकि कोई भी अभी फ्रेंड्स एग्जैक्ट डेट नहीं बता सकता है, कब तक कोरोना जाएगा कब तक नहीं जाएगा कोई नहीं बता सकता है। इसलिए जहां भी एग्जाम पोस्टपोन हो रहा है वहां यही कहा जा रहा है कि हम अलग से इन्फॉर्म करेंगे जब सिचुएशन नॉर्मल वगैरह हो तो, यानी कि वो बताना ये चाह रहे हैं कि हमें कन्फर्मेशन नहीं है कि हम कब अपना एग्जाम स्टार्ट कर सकते हैं। तो कोई भी कमीशन होता है कम से कम इक्कीस दिन पहले फिर या एक महीना पहले कह सकते हैं नोटिफाई करता है, बट रेलवे ऐसा नहीं कर रहा है प्रेजेंटली। आपने देखा होगा एनटीपीसी जब अट्ठाईस दिसंबर को स्टार्ट हुआ था तो उसका नोटिस आपको सत्रह दिसंबर को देखने को मिला था, डायरेक्ट फर्स्ट फेज वालों को जिनका नाम था उनका। जबकि वहीं उसी आरआरबी ने एग्जाम कराया था आइसोलेटेड और मिनिस्ट्री मिनिस्ट्रियल कैटेगरीज का, तो उसका क्या हुआ था, उसका नोटिस आप तीस अक्टूबर को ही देख लीजिए, यानी पैंतालीस दिन पहले, जो रेलवे का नॉर्मल रूल होता है, बट एनटीपीसी में फॉलो नहीं किया गया, जिसकी वजह से काफ़ी लोग को विश्वास नहीं हुआ और काफ़ी लोग का नुकसान हुआ। और अब यहाँ भी विश्वास नहीं हो रहा था कि एग्जाम नहीं होगा सातवां फेज, जबकि मैं आपसे बोला था कि फ्रेंड्स सातवां फेज होने वाला नहीं है इतना जल्दी। क्यों? क्योंकि मैं रीज़न दिया था क्योंकि छठे फेज़ में ऐसा लिखा नहीं था कि सब्सिक्वेंट फेज़ में एग्जाम कराया जाएगा, वहाँ साफ साफ लिखा गया था कि सातवें फेज़ की अभी प्लानिंग नहीं, शेड्यूल नहीं किया गया। जबकि बहुत से यूट्यूबर्स आपसे ये बोले थे कि सातवां फेज जो है दस से पंद्रह अप्रैल के बीच करा लिया जाएगा और पंद्रह अप्रैल से ग्रुप डी स्टार्ट कर दिया जाएगा। तो मैंने उसे भी डायरेक्टली मना कर दिया था, जैसे तीस मई वाली बात को डायरेक्टली मना कर रहा हूँ, तीस मई तक एग्जाम पोस्टपोन किया गया, ऐसा कोई कंफर्मेशन नहीं है आरआरबी की तरफ से, और वो भी कोई कंफर्मेशन नहीं था आरआरबी की तरफ से कि पंद्रह अप्रैल तक हम ntpc 7th phase करा लेंगे और फिर पंद्रह अप्रैल से ग्रुप डी करा देंगे। तो मैं दोनों बात को मना किया था। एक बात आपके सामने साबित हो चुकी है कि पंद्रह अप्रैल तक ntpc 7th phase नहीं हो पाया और ना ही पंद्रह अप्रैल से ग्रुप डी स्टार्ट हो पाया, ठीक। और ये भी बात साबित हो जाएगी तीस मई तक कोई कन्फर्मेशन नहीं है, क्योंकि इतना जल्दी तो कोई एग्जाम स्टार्ट होने वाला नहीं है। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, जो एग्जाम्स पहले पोस्टपोन हो रहे हैं पहले वो ही एग्जाम होंगे। जैसे कि मैं बात करूं S S C C H S L का ही, तो सी एच एस एल ही पहले होगा, आप ये अंदाज़ा लगा लीजिए। पहले सी एच एस एल हुआ, फिर यू पी एस सी के एग्जाम्स पोस्टपोन हुए हैं, जैसे ई पी एफ ओ वगैरह हुआ, इंटरव्यू वगैरह हुआ, जबकि यू पी एस सी ने क्या किया, एन डी ए एग्जाम करा दिया और उसमें अटेंडेंस काफ़ी कम रहा, आपने देखा था।
तो सिंपल सी बात यही है, अपने देश में एक ही सबसे बड़ी एजेंसी है टीसीएस, तो वही सारे एग्जाम्स को डील कर रही है, तो एक एक करके सारे एग्जाम्स को कराएगी। तो इसलिए अब जो एनटीपीसी और ग्रुप डी में है काफ़ी लंबा समय लग सकता है, ठीक है। बहुत से लोग सी बी टी टू के डेट का इंतजार कर रहे हैं, सी बी टी टू तो फ्रेंड्स अभी भूल जाइए, क्योंकि अभी सी बी टी वन ही कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी उसका आंसर की आएगा, फिर रिजल्ट आएगा, तो अभी बहुत लंबा प्रोसेस होने वाला है, तब कहीं सी बी टी टू होगा, ठीक है। तो अभी सी बी टी टू का हम चर्चा नहीं करेंगे। अभी जिनका सेवन्थ फेज़ लटका हुआ है या फिर जो ग्रुप डी का इंतजार कर रहे हैं उनके लिए ये वीडियो है फ्रेंड्स। सी बी टी टू का हम अलग से वीडियो बना देंगे, सी बी टी टू कब तक हो सकता है, ठीक। तो फ्रेंड्स मेरे अकॉर्डिंग मैं बात करूँ कि अगर N T P C seventh phase कब हो सकता है, तो मैं आपको पहले ही बोला था कि बहुत पहले होगा, तो मान के चलिए कि जून लास्ट वीक तक, उससे पहले तो कोई उम्मीद नहीं दिख रहा है कि क्योंकि कोरोना अचानक नहीं घट जाएगा। अभी पता नहीं कोरोना का ये पीक है या फिर इससे आगे बढ़ के कोरोना का पीक होगा, अभी कोई नहीं जानता है। अभी लगभग डेली तीन लाख मरीज़ मिल रहे हैं, जबकि पिछले साल डेली पंचानवे हज़ार मरीज़ मिले थे मैक्सिमम, और अभी क्या है शायद दो लाख अस्सी हज़ार तक पहुंच चुका है। हो सकता है आज का रेट तीन लाख ही पहुंच जाए, क्योंकि बढ़ते जा रहा है डेली, तो यह कुछ भी हो सकता है। तो अभी हमको ये नहीं मालूम है कोरोना भी और आगे बढ़ेगा या फिर यहाँ से डाउन हो जाएगा, ठीक। तो अभी हम कुछ नहीं कह सकते हैं, लेकिन मिनिमम इतना मान के चल सकते हैं कि जून लास्ट वीक से पहले कोई चांस नहीं दिख रहा है। जो भी होगा उसके बाद ही होगा। ये बात मैं बहुत पहले से रिपीट कर रहा हूँ, जब सी एच एस एल पोस्टपोन नहीं हुआ था तब से मैं यही बोला था, अगर सी एच एस एल पोस्टपोन होता है तो एन टी पी सी और ग्रुप डी भी नहीं हो पाएंगे और वो जून लास्ट वीक तक कम से कम जाएंगे ही जाएंगे। और अगर सी एच एस एल पोस्टपोन नहीं होता है तो ये लोग मई में भी एग्ज़ाम करा सकते हैं, ठीक। तो C H S L already postpone हो चुका है, तो अब आप मान के चलिए मई में तो कोई एग्ज़ाम होने वाला है नहीं, और जून में भी स्टार्टिंग में पॉसिबिलिटी नहीं दिख रही है, क्योंकि अभी मान लीजिए आपका अप्रैल ओवर होने वाला है, तो अभी मान के चलिए कम से कम दो महीना लगेगा कोरोना अगर कितना भी जल्दी मतलब कम होगा तो, तो सब कुछ करने में कम से कम दो महीने लग जाएंगे, यानी कि आपके पास प्रिपरेशन का बहुत अच्छा मौका है। और मैं हमेशा कहता हूँ फ्रेंड्स, आप लोग प्रिपरेशन करते रहें, प्रिपरेशन कभी ना छोड़ें। नहीं तो कुछ लोग अभी ये कहेंगे कि लंबा डेट दे रहा है ताकि मैं तैयारी नहीं कर पाऊँ, इसका सिलेक्शन हो जाए, ये लोग ऐसा बोल देते हैं नेगेटिव कमेंट, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप लोग प्रिपरेशन करते रहें। तो एनटीपीसी जो है मिनिमम आपका जून लास्ट वीक में हो सकता है, और ग्रुप डी आपका जुलाई फर्स्ट वीक या फिर सेकेंड वीक से हो सकता है, ठीक है। और ग्रुप डी का नॉर्मली पाँच फेज होने के चांसेस दिख रहे हैं। पिछले बार ग्रुप डी में तीन फेज़ हुए थे, लेकिन इस बार पाँच फेज हो सकते हैं, क्योंकि इस बार क्या है काफ़ी सारी वैकेंसीज पेंडिंग में है, एग्जाम्स वगैरह पेंडिंग में है, तो फिर रेलवे को सेंटर्स नहीं मिलेंगे। मैं आपको पहले बताया था कि रेलवे ने पहले से कोई प्लानिंग नहीं किया था, जब जब सेंटर खाली होते गए तब तक वो एग्ज़ाम कराते गया, क्योंकि रेलवे का कोई फिक्स प्लान नहीं था कि एग्ज़ाम कराना भी है अट्ठाईस दिसंबर से, मैंने पहले ही बताया था। वो तो अचानक जो बोल दिए वो करना था उनको, इसलिए वो ऐसा कर दिए, और उसका नतीजा आप सामने देख भी रहे हैं कि अभी तक वो कंप्लीट नहीं हो पाया है। तो फ्रेंड्स इसीलिए कहूँगा केवल आप प्रिपरेशन फोकस करें, और एग्ज़ाम में तो जो है अभी काफ़ी लंबा समय लगने वाला है, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।